अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Wajeeha's Insight. कैसे हैं आप सब लोग? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आज हम बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल की फ़िश बनाएंगे घर में। fish and chips की रेसिपी है, होप आप सबको बहुत अच्छी लगेगी। यहाँ पे मैंने fish Finger Fish ले ली है, आप अपनी पसंद की कोई भी फ़िश ले सकते हैं। और उसके अंदर वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और टू टेबल स्पून के करीब मैं इसके अंदर सिरका ऐड कर रही हूँ और हाफ़ टी स्पून के करीब हल्दी ऐड करूँगी। इन तीनों चीज़ों को हम अच्छे तरीके से फ़िश के साथ मिक्स कर लेंगे। हाथ के साथ करना चाहें आप हाथ से मिक्स कर लें ताकि पूरी इक्वली सिरका और हल्दी और अदरक लहसुन का पेस्ट फ़िश में लग जाए। और इसको 15 मिनट्स के लिए हम रेस्ट देंगे। इन the main time हम दूसरी प्रिपरेशन करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कप के करीब ब्रेड क्रम्स ले लिए हैं। ब्रेड क्रम्स मेरे होममेड ब्रेड क्रम्स हैं, आप कोई भी अच्छी क्वालिटी के ले लीजिएगा। और इसके अंदर one tablespoon black pepper, one table tablespoon red crushed red chilli लिया है मैंने और ऑरिगेनो हाफ़ टी स्पून के करीब लिया है। ठीक है, इन तीनों चीज़ों को आपने मिक्स करना है और इसी में सॉल्ट ऐड कर देंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। और इन तीनों चारों चीज़ों को अच्छे तरीके से ब्रेड क्रम्ब से मिक्स करेंगे। हमारा ये ब्रेड क्रम्ब का जो मिक्सचर है ये रेडी हो चुका है। अब हमने लेना है एक अंडा, एक या दो अंडे आप लोग ले लें और उसको अच्छे तरीके से फेंट लें। अपनी फ़िश की क्वांटिटी के हिसाब से आप अंडे ले लीजिएगा। उसे भी अच्छी तरह से फेंटना है और उसको भी एक साइड पे रख लेना है। और एक कप के करीब ही मैंने यहाँ पे ले लिया है मैदा। ये तीनों चीज़ें हमारी तैयार हैं। अब हमारी जो फ़िश हो गई अगर फिफ्टीन मिनट्स उसको रेडी रेस्ट दे दिया है और उसको हम करेंगे कोट। कोट ऐसे करना है आपने, रेसिपी को प्रॉपर फॉलो कीजिएगा तो आप सबको इंशाल्लाह बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट मिलने वाले हैं। बहुत ही सिंपल और मुख्तसर से इंग्रेडिएंट्स के साथ बहुत ही मज़े की ये फ़िश बनती है। पहले मैदे में कोट किया है, फिर अंडे में कोट किया और then last में ब्रेड क्रम्स में कोट कर दिया है। यहाँ पे फ़िश पूरी रेडी हो गई है और इसको मैं अब थर्टी मिनट्स के लिए फ्रीज़र में रखूँगी। जब ये बिल्कुल सेट हो जाएगी तो then हम इसको करेंगे फ्राई। अच्छा, आप फौरी फौरी भी कर सकते हैं, लेकिन अगर फ्रीज़र में आप इसको पंद्रह बीस मिनट रख देंगे तो ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट आएंगे। एक टिप मैं यहाँ पे आपको दूंगी, कोई भी इस तरह की fry fish या फ्राई चिकन हो ना, फ्राइड आइटम हो, तो उसको डालते ही बिल्कुल छेड़ना नहीं होता। जो कोटिंग वाला आइटम होता है ना, उसको आप डाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ दें और उसके बाद उसकी साइड चेंज करें। इंशाल्लाह बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आपको आएंगे। उसकी कोटिंग बिल्कुल लगी रहती है और फिर अगर हम उसे फौरी फौरी छेड़ेंगे ना तो उसकी कोटिंग अलग हो जाती है। आप देखते कभी कभी फ्राई करते में चिकन हो फ़िश हो, उसकी कोटिंग अलग हो जाती है।
Here is a final look. बहुत ही मज़ेदार fish and chips बनते हैं ये। आप इसको किसी भी अपनी पसंद की फ़िश के साथ, फ्रेश fish के साथ ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। होप आप सबको बहुत अच्छी लगेगी और उम्मीद करूँगी ये वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो हिट द लाइक बटन, अपनी फ्रेंड एंड फैमिली में शेयर करें और मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कीप सपोर्टिंग Wajeeha's Insight. इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं फिर किसी और नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अपना बहुत ढेर सारा ख्याल रखें और आगे मोहम्मद शहीर का रिव्यू है वीडियो के एंड में, जो आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। हाँ भाई शहीर, आप इसको टेस्ट कर रहे हैं, कैसी बनी है?
बहुत ही कोई मज़ेदार बनी है, बाज़ार से भी अच्छी मैं कह सकता हूँ लेवल की। प्रॉपर क्रिस्पी और अंदर मसालों की रिचनेस आपको फील हो रही है बाकायदा।
बिल्कुल सच्ची। इसे तोड़ के दिखाओ, सेंटर से तोड़ो। हम्म, ज़बरदस्त। पक्की बात है, मज़े की है।
बहुत मज़े की।
ओमी को भी अच्छी लगी है।